कर दोस्तो मैं मुकुंद रहुत आपका स्वागत है लॉंट्रे नॉलेज आइंड केमिकल्स में तो दोस्तो ये ब्लैक कलर का इंक है ब्लैक कलर का इंक जल्दी निकलता नहीं और खास तो और पर कॉटन के कपड़ों में आगर लग जाए तो ये देख सकते हैं ये इंक लगा है ये सिंतेटिक टाइप का कपड़ा है तो मगर कौन से कपड़े पर कौन सा दाग लगेगा ये हमें समझ में नहीं आता मगर हम कस्टमबर को कुछ नहीं बोल सकते कि ये सिंतेटिक है ये कॉटन है ये ब्लैक इंक है ये ब्ल्यू इंक है हमें बस बात यह करना है कि क्या हो गया इंक लग गया ठीक है निकल जाएगा 100% निकल जाएगा आपको इतना चार्ज लगेगा तो देख सकते हैं यहाँ पे लग गया है और यह यहाँ पे लग गया इसका 200 रुपे चार्ज लगा दिया है यह बहुत जाड़ा बन गया है इस धेली में तो दोस्तों जब ब्लैं कि इंक में EoCR E80 अच्छा काम करता है जैसे कि EoC. number 2 ये दोनों ब्लेक इंक थोड़ा टाइम लेता है मगर जैसे ही हम उसमे EoCR E80 जोड़ देते है तो बहुत आच्छा रिजल्ट मिलता है तो दोस्तो हम पहले क्या करेंगे बीगर कपडा गीला की ये inscr80 लगा रहे हैं ये देख सकते हैं हमने inscr180 लगाके ये बाटल के टोक से थोड़ा रगण दिया प्र हम एक एसस्या स्चेंड रिमॉ कुझे पहले क्या लगाया ये सिया रह यार टी बाद में क्या लगाया यसी आई और तीसरे बारे में क्या लगाएंगे एक्सल स्टेंड रिमोवर तो दोस्तों दाक कौनसा भी हो कोई टेंशन नहीं है कपड़ा कौनसा भी हो कोई टेंशन नहीं है जब परफेक्ट केमिकल होता है तो परफेक्ट रिजल्ट आता है सेकंडों में रिजल्ट आता है तो ये देख सकते है अभी ये सिंतेटिक टाइब का कपड़ा था तो ये जो ब्लैक इंक है बिल्कुल खतम हो गया सेकंडों में खतम हो गया आगर ये कॉटन कपड़ा रहता तो ये निकालने में टाइम ले लेता मगर time ले लेता तो हम time दे देते या फिर हमें लगता है कोई अलक chemical इसमें जोड़ना पड़ेगा यह जो main ढेली थी अभी फैले वाला भी बिलकुल निकल जाएगा इसी से ही निकल जाएगा तो आभी टार्गेट करते हैं दुसरे stain को यह देख सकते हैं यहां पे भी ब्लैक इंक है पहले यसी आरेटी उसके बाद में एक्सल यसी आई और तीसरे बारी में एक्सल तीन केमिकल लगा दिये बोटल के टोक से रगड दिये हलका सा टूद ब्रश कर दिया और यह देख सकते हैं दाग सेकंडों में खलास यह देख सकते हैं जो दाग था बिल्कुल निकल गया है यह फैले वाला भी बहुत इजी निकल जाता है जो कपड़ा फैल जाता है देख लीजिए यह जो फैल गया है इसको भी ठीक उसी तरह से निकलते हैं कोई टेंशन ने यह सी आरेटी यह सी आई और एक्सल जिसको सुकने नहीं देना है सुकने के बाद में तकलिप करेगा मगर फिर उसका भी कोई टेंशन नहीं है बिल्कुल निकल जाएगा कितना भी सुकने दो उसको क्यूंकि हमारे पास परफेक्ट केमिकल है तो परफेक्ट रिजल्ट आना ही आना है तो देख सकते हैं जो फैले वाला था ओ भी किस तरह से सेकंडों में निकल गया यह देख सकते हैं जो फैले वाला था बिल्कुल निकल गया है ब्लैक कलर की इंक हो ब्ल्यो कलर की हो रेड हो रंगिन कपड़े पे हो सपेत कपड़े पे हो किसी पेपर भी हो हम बिल्कुल गयारंटी से निकाल के दे सकते हैं मगर आपके पास परफेक्ट केमिकल होना चाहिए तो दोस्तो ये हमारे केमिकलों के भरोसे पे आप दाग निकलने की बिल्कुल ग्यारांटी दे सकते हैं एक कपड़े के सव देड़ सो दो सु रुपे खर्चे के हिसाब से लगा सकते हैं हम आपको ग्यारांटी दे देते हैं आप आपने कस्टमबर को आपने लॉंडरी में ग्यारांटी दे देजिए हमने SCI लगा दिया SCI लगाने के पहले SCI रेटी लगा दिया बाद में SCI एकसल और ये बहुत जाड़ा ढेली बनी हैं कितना भी जाड़ा रहा तो भी हमें कोई टेंशन नहीं देख सकते हैं कितना गाड़ा निकल गया है इसको पानी में हम निकल रहे हैं आप चाहे तो वासिंग के टाइम में भी इस तरह से निकाल सकते हैं जब आपका वासिंग टेबल होगा वासिंग टेबल पे या फिर आप जिस जगे पे वासिंग करते हैं उस जगे पे बस पहले बिगर गिला करके यूज करना है और बाद में गिला करके आप इसको कर सकते हैं तो देख लिया जो में डेली थी हमने किस तरह से खतम कर दिया है यह देख सकते हैं यह जो में डेली थी बिल्कुल खतम हो गई है यह सिंतेटिक टाइप का कपड़ा था इसलिए इसलिए जल्दी छोड दिया अगर यह कोटन का कपड़ा होता तो छोडने में दिक्कत करता दिक्कत करता मगर हमारे पास भी परफेक्ट केमिकल है कोई दिक्कत नहीं करेगा हाँ हो सकता है थोड़ा टाइम ले लेंगा तो हम टाइम दे देंगे मगर इसको ग्यारांटी से तो निकाल के देना ही देना है देख सकते हैं यह लाहिू डेमो आपको बता दिया है किस तरह से निकलता है यह देख सकते हैं में डेली खतम हो गई जो फैले वाला था वो भी खतम हो गया अभी यह जो बचा है बिलकुल वाशिंग में निकल जाएगा मैं थोड़ा पार्ट निकल के बताता हूँ आपको बिल्कुल निकल जाता है यह, इसको पानी में डाल देंगे, सुकने से पहले ही इसको निकल लेंगे, देख सकते हैं, बिल्कुल निकल जाता है, अब इधर के पार्ट को थोड़ा टार्गेट करके बताते हैं आपको, यह देख लिजिए, यहाँ पे फैल गया है, यह भी किस तरह से निकलता है यस्ट्रो चार्ज लगा देना है इतना काम है तो 200 रुपे लगा सकते है अब क्यूंकि आपने को दो बार तीन बार करना है इसको फिर वाशिंग करना है अगर कहीं बच जाता है तो फिर डबल करना है इसलिए यस्ट्रो चार्ज लगाना जुरूरी होता है तो देख सकते हैं दोस्तों ये बिल्कुल निकल गया तो इसी तरह के दाग निकलना सीखने के लिए देखते रहे हैं लॉंड्री नॉलेज आइंड केमिकल्स जै हिंद जै भारत